हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक commode यहाँ पे मैं fitting करूँगा। तो Wall Hung Commode परफेक्टली कैसे fitting करती है आज इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं इसका इनलेट और आउटलेट का जो सेंटर का माप है ये कितना है, सवा पाँच इंच है। तो commode का भी इनलेट और आउटलेट का माप सवा पाँच इंच है कि नहीं ये देख लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक commode का अंदर इनलेट का पाइप कितना जाएगा ऐसे आपको पट्टी रख के फिर टेप से माप लेना है। फिर यहाँ पे इनलेट का पाइप को भी टेप से उतना माप के फिर कटिंग कर देना है। उसके बाद एक commode का आउटलेट पॉइंट जो है, ये आउटलेट पॉइंट भी चार का पाइप के अंदर कितना जाएगा वो भी टेप से ऐसे माप के चार का पाइप को भी कटिंग कर लेना है। अभी ये जो कटिंग करना है दोस्तों, यहाँ पे जितना माप मैंने यहाँ पे लिया हूँ उससे भी दो तीन सूता छोटा जो है ये पाइप को कटिंग करना है। थोड़ा सा छोटा अगर पाइप हो जाएगा तो चलेगा, पर थोड़ा सा बड़ा नहीं होना चाहिए पाइप, क्योंकि ये जो commode जब fitting करूँगा ये commode Tiles में अच्छे तरीके से बैठ जाना चाहिए। commode और Tiles के बीच में जो है ज़रा से भी गैप नहीं रहना चाहिए। अब ये पाइप जो कटिंग करना है ये पूरा सीधा कटिंग करना है दोस्तों, ये क्रॉस कटिंग नहीं करना है, यहाँ पे भी थोड़ा ध्यान रखना है। उसके बाद ये जो चार का पाइप है ये commode का आउटलेट में जितना घुसना चाहिए उतना घुसता है कि नहीं देखना है। अगर नहीं घुसता है पूरी तरीके से तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये जो चार का पाइप है इसको थोड़ा सा गर्म कर दूँगा, थोड़ा सा सॉल्यूशन लगा के यहाँ पे मैं चार का पाइप को गर्म गर्म कर दूंगा, ताकि commode का जो आउटलेट पॉइंट में जितना पाइप जाना चाहिए उतना पाइप चला जाए। दोस्तों यहाँ पे ये जो मैं गर्म करूँगा, यहाँ पे अगर ये जो इनलेट और आउटलेट का जो माप में यहाँ पे सवा पाँच इंच है, अगर यहाँ पे fitting करते समय थोड़ा बहुत उन्नीस बीस अगर हो जाता है माप में, तो एक गर्म करने में दोस्तों ये जो commode है ये commode fitting हो जाता है, वहाँ पे थोड़ा उन्नीस बीस ऊपर नीचे हो जाता है गर्म करने में। तो ऐसे आपको गर्म करके ये commode में अभी अभी आप देख सकते हैं मैं commode लगा रहा हूँ, तो ये जो commode का आउटलेट पॉइंट है ये चार का पाइप में जितना जाना चाहिए यहाँ पे चला गया है और ये commode Tiles में पूरा बैठ गया है। अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये लेवल बाटली है टब के ऊपर रखूँगा। तो ये लेवल बाटली दोस्तों पहले आपको चेक कर लेना है लेवल बाटली सही है कि नहीं उसका लेवल। उसके बाद लेवल बाटली इसके ऊपर रख के फिर आपको यहाँ पे लेवल देख लेने का है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं मार्किंग करूँगा। तो यहाँ पे ये जो आरी ब्लेड बैठा के दोस्तों आप देख सकते हैं, आपको पहले देख लेने का है टब का जो अपर सरफेस है तो उस उस बराबर यहाँ मार्किंग हो रहा है कि नहीं, यहाँ पे आपको देख लेना है। अभी आप देख सकते हैं मार्किंग करने के बाद भी मैं आरी ब्लेड बैठा के देख लेता हूँ, जो अपर सरफेस बराबर पूरा मार्किंग करना है। उसके बाद एक commode का रेक बोल्ट के लिए यहाँ पे मैं मार्किंग करूँगा। तो यहाँ पे ऐसा जो उसका जो रबर आता है दोस्तों काला वाशर, तो उसको अंदर डाल के फिर मैं अगर मार्किंग करता हूँ तो एक बोल्ट का एग्जैक्ट माप जो है वो मिल जाता है। अभी आप देख सकती है मैं commode का होल के अंदर दोस्तों आप रबर घुसा के उसका वाशर घुसा के फिर मैं मार्किंग किया हूँ तो एग्जैक्ट मेरे को रेक बोल्ट का माप यहाँ पे मिल गया है। तो रेक बोल्ट का माप मार्किंग करने के बाद अभी यहाँ पे देख सकते हैं ये चार का पाइप के अंदर ये वाशर है कि नहीं आपको चेक करना है, ठीक है। अगर ये वाशर नहीं रहता है दोस्तों तो ये जो टुकड़ा है ये टुकड़ा को सॉल्यूशन से लगाना है। उसके बाद ये एल्बो का चारों बाजू ऐसा वाइट सीमेंट से इसको गैप को पैक करना है। अगर यहाँ पे ये टाइल्स के अंदर अगर पाइप और टाइल्स का अंदर अगर गैप रहता है तो गैप को ऐसा वाइट सीमेंट से पूर देना है, क्योंकि अगर commode दोस्तों एक बार fitting करने के बाद फिर पानी अगर उससे लीकेज होता है, ठीक है, यानी जॉइंट अगर फिलिंग बराबर नहीं होता है और पानी लीकेज होता है तो वो पानी टाइल्स का गैप के अंदर से जाके फिर आपका नीचे जो है पानी भेज मार सकता है। इसलिए आपको ये चार का और ये इनलेट पाइप का चारों बाजू जो है अगर गैप रहता है तो वहाँ पे आपको वाइट सीमेंट से पूर देना है। उसके बाद दोस्तों ये जो मैं रेक बोल्ट के लिए डील करूँगा, यहाँ पे भी दोस्तों ये डील मशीन को पूरा सीधा रखना है, ठीक है। ये आड़ा टेढ़ा या ऊपर नीचे क्रॉस करके आपको डील नहीं करना है, ये भी खास यहाँ पे ध्यान रखना है। डील पूरा सीधा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। पूरा लेवल में जो है आपको डील करना है। डील अगर आपका सही होता है, सीधा होता है तो आपका रेक बोल्ट भी जो है वो सही fitting होगा। तो यहाँ पे दोस्तों रेक बोल्ट fitting करने के लिए आपको डील जो है, डील करते समय यहाँ पे आपको डील में ध्यान रखना है, डील सही हो रहा है कि नहीं। उसके बाद दोस्तों ये डील कितना करना है अभी आप यहाँ पे देख सकती है, इतना जो है रेक बोल्ट टाइल्स के अंदर जाना चाहिए। अभी ड्रिल करने के बाद दोस्तों ये जो इसका साथ में प्लास्टिक का ये ग्रिप आता है, ये ग्रिप को अंदर डालना है। तो ये ग्रिप जो होता है दोस्तों यहाँ पे मुंह के पास जो है थोड़ा सा और ड्रिल करना होता है, थोड़ा ज़्यादा उसको मुंह को जो है बड़ा करना होता है ड्रिल करके, ताकि ये जो ग्रिप है ये अंदर चला जाए। तो यहाँ पे आपको ग्रिप डाल के देख लेना है ग्रिप अंदर जाएगा कि नहीं इजीली। तो अगर नहीं जाता है आपको तो ये मुंह को जो है ड्रिल करके थोड़ा सा और घुमा के बड़ा कर लेना है। अभी ये ग्रिप दोस्तों अंदर जो है ये ढीला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, ठीक है, होल के अंदर, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइट होता है तो हथौड़ा मारने में दोस्तों ये जो है ग्रिप या तो टूट जाता है या फिर ये ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे जो ड्रिल करना है अठारह एम एम का ड्रिल पाना से दोस्तों रेक बोल्ट के लिए ड्रिल करना है। अभी उसके बाद आप देख सकती है ये जो ग्रिप है अंदर ऐसा धीरे धीरे से हथौड़ा आप ग्रिप के ऊपर मारते हो तो वो जो है अंदर चला जाता है। अभी अगर लास्ट में थोड़ा सा रह जाता है, वो अगर अंदर नहीं जाता है तो आपको ज़्यादा ज़ोर से हथौड़ी मारने का ज़रूरत नहीं है। ये जो रेक बोल्ट है दोस्तों ये थोड़ा सा उसमें ग्रिप में चढ़ा के फिर इसमें बोल्ट चढ़ा के अगर थोड़ा सा हथौड़ी में मारूंगा तो जो थोड़ा सा बाकी है वो भी चला जाता है। अब देख सकती है इसको। अब मैं इसमें अभी इसका जो नट है थोड़ा सा नट चढ़ा के इसमें मैं हथौड़ी से इसको मारूंगा तो जो थोड़ा सा गया नहीं है वो भी चला जाएगा। पर आपको जो है इस तरीके से रेक बोल्ट चढ़ा के आपको घुसाना है। ये ग्रिप को ख़राब नहीं करना है किसी भी हालत में, ठीक है। ग्रिप अगर ख़राब हो जाता है तो ये रेक बोल्ट दोस्तों बराबर टाइट नहीं होता है, ठीक है। और रेक बोल्ट अगर बराबर टाइट नहीं होगा तो आपका Wall Hung Commode जो है कभी भी निकल सकता है या फिर ढीला हो सकता है। और ढीला अगर एक बार commode हो जाता है तो आपका पानी भी लीकेज होने का चांस जो है वो बढ़ जाता है। अभी दूसरा ये बुलेट दोस्तों आप देख सकते हैं, ये प्लास्टिक का ग्रिप, ऐसे हथौड़ी जो है आराम से उसके ऊपर जो है मारना है तो ये ग्रिप अंदर इजीली चला जाता है। अभी इसको भी मैं ये जो रेक बोल्ट है थोड़ा सा चढ़ा के इसको भी मैं थोड़ा और घुसाने का कोशिश करूँगा।
रेक बोल्ट टाइट देते समय आपको ये खास ध्यान रखना है, रेक बोल्ट जो है वो पूरा सीधा जा रहा है कि नहीं। रेक बोल्ट सही माप से और टाइट से fitting करना एकदम ज़रूरी है दोस्तों।
ऐसे रेक बोल्ट में दोस्तों आपको नट चढ़ा के मारना है। अगर उसके बाद भी अगर नहीं जाता, थोड़ा सा अगर नहीं जाता है, ठीक है, थोड़ा तो गया है, फिर लास्ट में अगर और थोड़ा नहीं गया है तो उसको जो है आरी ब्लेड से यहाँ पे ऐसा कटिंग कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि मेरे को ये रेक बोल्ट जो है टाइट होना चाहिए। जब मैं इसको टाइट करूँगा तो अच्छे तरीके से टाइट होके अंदर जाना चाहिए। ये ग्रिप पाँच से दस एम एम अगर रह जाता है तो वहाँ से जो है उसको कटिंग कर देना है। पर उससे ज़्यादा अगर दोस्तों रह जाता है ग्रिप अंदर अगर नहीं जाता है तो दोस्तों ये जो रेक बोल्ट है वो रेक बोल्ट बराबर टाइट से fitting नहीं होगा, ठीक है। तो ये प्लास्टिक का ग्रिप अंदर दोस्तों ये डालना, ये अच्छे तरीके से fitting करना ये बहुत ही ज़रूरी होता है, ताकि ये रेक बोल्ट जो है बराबर टाइट से fitting हो सके। अभी ये जो रेक बोल्ट टाइट देना है दोस्तों, इसको भी अब अगर ये शुरुआती थोड़ा सा जाने के बाद अगर ज़्यादा टाइट हो जाता है, ऐसा अगर आपको लगता है थोड़ा ज़्यादा टाइट लग रहा है, तो आपको ये पाना से दोस्तों धीरे धीरे आराम से अगर स्मूथली आप घुमा घुमाओगे तो रेक बोल्ट दोस्तों जितने भी टाइट हो दोस्तों वो अंदर जो है fitting हो जाता है, आपका Tiles का टूटने का चांस नहीं होता है। पर अगर आप ये commode जो है अब जब टाइट दे रहे हो बहुत ज़्यादा आपको टाइट लग रहा है, फिर भी आप जो है ताकत ज़्यादा ताकत लगा के आप उसको एक साथ में घुमाने का, जल्दी में घुमाने का अगर कोशिश करोगे तो ये जो Tiles है ये क्रैक हो सकता है। तो आपको रेक बोल्ट जो है इजीली आराम से आप अगर घुमाओगे पाना से उसको तो ये अंदर चला जाएगा, जितना जाना चाहिए डील आप जितना किए हो उतना जो है वो चला जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो रेक बोल्ट मैं कितना ताकत लगा के स्मूथली इसको घुमा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से रेक बोल्ट को fitting कर लेना है। यहाँ पे रेक बोल्ट आप देख सकते हो कितना अंदर जाएगा, तो इतना रेक बोल्ट को जो है Tiles का अंदर जो है मिनिमम आपको अंदर डालना है। अभी रेक बोल्ट दोस्तों अच्छे तरीके से fitting हो जाने के बाद अब ये इनलेट और आउटलेट में ये सिलिकॉन लगा के और commode का इनलेट और आउटलेट में भी सिलिकॉन लगा के मैं commode को फाइनली fitting करूँगा। तो दोस्तों ये जो commode fitting करना है इसका वाटर लीकेजिंग सॉल्यूशन के लिए ये सिलिकॉन ही दोस्तों यूज करना सबसे बेस्ट रहता है। यहाँ पे मैं पुट्टी दे के भी दोस्तों इसको fitting कर सकता हूँ। तो पुट्टिंग दे के fitting करने में एक चीज़ फ़ायदा है दोस्तों, तुरंत जो है पानी चेक कर सकती है। पर सिलिकॉन से भी जो है दोस्तों पानी आप चेक कर सकती है, पर 10 से 15 मिनट बाद आप चेक कर सकती है। पर पुटिंग दोस्तों थोड़ा दिन बाद अगर पुटिंग से fitting करते हो तो थोड़ा दिन बाद जो है पुटिंग ख़राब हो जाता है, फिर आपका टब से जो है पानी लीकेज होना चालू हो जाता है वापस। पर ये सिलिकॉन से अगर आप fitting करते हो तो दोस्तों सिलिकॉन जो है ये फ्यूचर में लॉन्ग टाइम तक जो है ये ख़राब नहीं होता है, तो आपका टब से जो है पानी लीकेज होने का चांस बहुत ही कम रहता है। तो कोई भी टब दोस्तों इंग्लिश टब सिलिकॉन से fitting करना बहुत ही सही रहता है। अभी सिलिकॉन दोस्तों इस तरीके से इनलेट में जो पाइप है इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगाना है, आउटलेट में नीचे का भाग में थोड़ा सा देना है, और एक commode का ये जो आउटलेट है आउटलेट में चारों बाजू थोड़ा अच्छे से देना है और उसका इनलेट में भी थोड़ा सा देना है। फिर आपको आराम से ये commode को पुश करना है। एक बार commode को पुश करने के बाद ये commode को ज़्यादा जो है ज़्यादा घुमाना नहीं है। अब देख सकते हैं आराम से इसको commode को पुश करने के बाद उसके ऊपर सीधा लेवल बाटली रखना है। फिर आपको एक बार लेवल सही कर लेना है। सही करने के बाद आपको उसका जो बोल्ट और वाशर है उससे आपको जो है टाइट देना है। पहले ये रबर का जो वाशर आता है उस उसको डालना है, उसके बाद ये जीआई का या एसएस का वाशर को डालना है, उसके बाद उसका बोल्ट से उसको टाइट देना है। अभी ये जो टाइट अभी दोनों तरफ दोस्तों आपको थोड़ा थोड़ा करके टाइट दे के आपको ये commode को जो है fitting करना है। ये नहीं दोस्तों अगर आप एक तरफ फुल टाइट दे के फिर दूसरी तरफ आप टाइट करना चाहोगे तो ऐसे दोस्तों commode जो है ये क्रैक हो सकता है, इसलिए दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा करके आपको टाइट देना है। अभी टाइट देने के बाद देख सकती है दोस्तों इसका लेवल, वाटर लेवल पूरा बीचों बीच है, एकदम सही लेवल में दोस्तों ये जो टब है fitting हुआ है ये। और ये टब जो है दोस्तों पूरा Tiles में बैठ गया है, देख सकती है Tiles और टब का बीच में जरा से भी जो है गैप नहीं है, अच्छे तरीके से Tiles के ऊपर बैठ गया है। अभी ये commode दोस्तों fitting करने के बाद 10 से 15 मिनट बाद अब मैं पानी चालू करूँगा। तो पानी 2-3 बार फ्लैश करके मैं इसका लीकेज दोस्तों चेक किया हूँ, कहीं पे भी जो है लीकेज नहीं हो रहा है। तो ये Wall Hung Commode दोस्तों अब फाइनली परफेक्ट fitting हो गया है।